हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स ओप्पो की तरफ से। ओप्पो ने एक साथ दो फोन्स लॉन्च करे दोस्तों, एक तो ओप्पो का ए थ्री एक्स, ये आपको मिलता है साढ़े तेरह हजार का, और एक लॉन्च कर दिया Oppo K12x। तो मतलब दोनों फोन्स के नाम में एक्स है दोस्तों, एक ए थ्री है और दूसरा के ट्वेल्व है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों दोनों के अंदर क्या क्या खूबियां हैं, क्या क्या कमियां हैं, क्या आपको साढ़े तेरह हजार में ए थ्री एक्स खरीदना चाहिए या फिर जो है तेरह हजार में के ट्वेल्व एक्स खरीदना चाहिए। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो प्राइसिंग सोलह हजार सत्रह हजार है, लेकिन जो है दोस्तों
के ट्वेल्व एक्स जो है ना पाँच सौ रुपये और सस्ता ही है। चलिए देखते हैं ए थ्री एक्स के साथ आपको साढ़े तेरह हज़ार में क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करती सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है जो मेरे पास है व्हाइट टाइप के, सिल्वर टाइप के कलर में। इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं और एक मिल जाता है दोस्तों कुछ इस तरीके के लुक में कवर, सिंपल ट्रांसपेरेंट है, लेकिन जो है दोस्तों इसके साथ आपको बबल लुक में कवर दिया गया है, तो थोड़ी डिजाइनिंग भी है। इसके बाद जो है दोस्तों आपको ये व्हाइट कलर में टाइप सी केबल मिल जाती है। लेंथ और क्वालिटी जो है केबल की वो आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। इसके बाद लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में चार्जर, जो कि आपको मिलता है 45 वॉट का सुपर वुक चार्जर। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है, 45 वॉट का मिलता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। चार्जर आपको जो इसके साथ फास्ट मिल जाता है 45 वॉट का। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं अगर आप साढ़े तेरह हज़ार थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड खर्च करते हैं दोस्तों ओप्पो के ए थ्री एक्स पर। चलिए देखते हैं अगर आप जो है पाँच सौ रुपये की कंजूसी करते हैं और के ट्वेल्व एक्स खरीद लेते हैं तेरह हज़ार में, तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है थर्टीन थाउजेंड में। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं पैकिंग इसकी भी बिल्कुल सेम ही है। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं दोस्तों इस तरीके के लुक में। फिर मिल जाता है दोस्तों एक कवर, जो कि आपको वैसे ही कवर मिलता है जैसा ए थ्री एक्स के साथ दिया गया है, वैसे ही के ट्वेल्व एक्स के साथ आपको मिलता है। इसके बाद आपको मिल जाती है दोस्तों type C cable white colour में, बिल्कुल सेम लुक में। तो क्वालिटी और लेंथ जो है केबल की आपको बिल्कुल सेम मिल जाती है दोनों ही फोन्स के साथ। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की मिलती है दोस्तों। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट कलर में कुछ इस, तर, इस तरीके के लुक में चार्जर, जो कि आपको वही चार्जर मिलता है सुपर वुक चार्जर 45 what का। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दोनों के साथ बिल्कुल सेम ही मिलते हैं, चाहे बात हो कवर की, केबल की या फिर जो दोस्तों चार्जर की। इस चीज़ में देखा जाए तो फिर भी के ट्वेल्व एक्स ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि पाँच सौ रुपये बच रहे हैं और आपको ए थ्री एक्स की तरीके से बॉक्स के कंटेंट्स मिल जाते हैं, वो भी कम रेट में। तो बॉक्स के कंटेंट्स को लेकर दोस्तों कंपेरिजन में ज़्यादा बढ़िया है के ट्वेल्व एक्स, ये आपको कम रेट में ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, बिल्कुल सेम मिल जाता है ए थ्री एक्स की तरीके से। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो डिज़ाइन जो दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो मिलता है, के ट्वेल्व एक्स का जो है नॉट टाइप का डिज़ाइन लग रहा है, जैसा वन प्लस का नॉट फोन्स आया ना, बहुत सारे Nord C four, C four lite, उसी डिज़ाइन में आपको कैमरे दिए गए हैं। और ए थ्री एक्स का जो पैटर्न है दोस्तों इसके अंदर आपको बहुत ही ग्लॉसी पैटर्न मिलता है, तो लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत ही कमाल की देखने को मिलती है। दूसरी तरफ के ट्वेल्व एक्स के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिजाइन मिलता है, इसके अंदर भी मतलब दोनों में प्लास्टिक के टाइप का, लेकिन इसमें है मैट फिनिश में, तो स्क्रैचेस वगैरह फिंगरप्रिंट्स वगैरह कम आएंगे और डिजाइनिंग भी देखने को मिल जाती है। लेकिन फिर भी जो है मतलब अगर आप मेरा ओपिनियन पूछे कौन सा बढ़िया लग रहा है, तो डिजाइन में तो मतलब डिजाइनिंग तो आपको मिल जाती है के ट्वेल्व एक्स के अंदर। कैमरे का डिजाइन भी जो है वन प्लस की तरीके से देखने में वन प्लस का भाई लगता ही है, लेकिन दोस्तों जो मतलब अलग ही लुक आ रहा है ना वो ए थ्री एक्स का बहुत ही कमाल का लग रहा है। और इसका एक पर्पल कलर भी आता है, तो उसकी अनबॉक्सिंग आप जरूर देखिएगा चैनल में।
ये सिल्वर कलर में और जो है दोस्तों इसका पर्पल कलर की भी अनबॉक्सिंग मैंने कर रखी है, तो उसको जाके ज़रूर देखिएगा। तो ए थ्री एक्स आपको डिज़ाइन को लेकर मुझे पर्सनली ज़्यादा बढ़िया लग रहा है इन दोनों फोन्स के कंपेरिजन में। कैमरे का मॉड्यूल भी ज़्यादा बड़ा है इसका, तो ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है और जो है दोस्तों कलर भी बहुत ही कमाल का है। आपको दोस्तों फिर भी दोनों में पसंद कौन सा है आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो जल्दी से ऑन कर लेते हैं दोनों को, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की जो क्वालिटी है किसके अंदर आपको कैसी देखने को मिलती है, कलर्स वगैरह आपको किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। तो दोनों फोन्स के अंदर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है और दोनों ही फोन्स के अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है। अब ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर मतलब सेम टाइप की मिल जाती है डिस्प्ले, दोनों में से किसी के अंदर भी आपको फुल एच डी प्लस नहीं मिलती, तो ये दोनों ही के अंदर कमी है। ओप्पो के ज़्यादातर फोन्स में यही रहता है, सब में जो है एच डी प्लस ही डिस्प्ले आती है, फुल एच डी प्लस display बहुत ही कम फोन्स में आती है। तो ये चीज़ जो है मतलब दोस्तों देखने को मिलती है थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे यूजर इंटरफेस जो इस तरीके से मिल जाता है, दोनों फोन्स को आप देखेंगे बिल्कुल ही सेम टाइप के लगते हैं। ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और डिस्प्ले के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट दिया गया है वो भी दोनों के अंदर आपको बराबर मिल जाता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज। तो जो स्मूथनेस है दोनों के अंदर आपको चाहे ए थ्री एक्स हो या फिर जो दोस्तों के ट्वेल्व एक्स हो, दोनों के अंदर आपको रिफ्रेश रेट डिस्प्ले का काफ़ी बढ़िया और एक जैसा दिया गया है। इस चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। तो ज़्यादातर Features जो है ना मतलब सेम टाइप के हैं दोनों के अंदर, लेकिन फिर भी एक तो है क्वालिटी में बढ़िया, उसके बारे में हम अभी जानते हैं दोस्तों। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको यूजर इंटरफेस भी सेम मिल जाता है दोस्तों, बॉक्स के कंटेंट्स भी सेम दिए गए हैं और इसी के साथ जो है डिज़ाइन को लेकर ए थ्री एक्स बढ़िया है, लेकिन जो है दोस्तों प्राइसिंग में Oppo K12x बढ़िया मिलता है, पाँच सौ रुपये सस्ता है। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखाता हूँ दोनों फोन्स की बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो दोस्तों पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर सेम टाइप की मिल जाती है। पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन है, एजिस बेजल्स भी आपको जो है दोस्तों काफ़ी कम दिए गए हैं। और बात हो दोस्तों डिस्प्ले के कलर्स की, ब्राइटनेस की, तो वो चीज़ आपको दोनों के अंदर बहुत ही बढ़िया मिलता है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर डिस्प्ले लग रही है के ट्वेल्व एक्स की। इसके डिस्प्ले के जो कलर्स हैं थोड़े से और ज़्यादा बेटर लग रहे हैं, ब्राइटनेस भी ज़्यादा बेटर लग रही है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको ये ज़्यादा बेटर मिल जाता है। और अगर डिस्प्ले इसकी और ज़्यादा बेटर ना भी हो लेकिन फिर भी ये बेटर इस वजह से है क्योंकि दोस्तों इसका प्राइस जो है पाँच सौ रुपये कम है, तो पैसे बच जाते हैं पाँच सौ रुपये और सेम क्वालिटी की डिस्प्ले आपको मिल जाती है। तो अगर ज़्यादा बढ़िया भी ना लगे तो दोस्तों फिर भी सेम क्वालिटी तो है ही, लेकिन दोस्तों फिर भी आपको जो है मतलब मैं आपको साथ में मतलब दोनों फोन्स को साइड बाय साइड देख रहा हूँ तो मुझे कलर्स में ब्राइटनेस में फ़र्क लग रहा है। के ट्वेल्व एक्स के डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइट लग रही है। लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड फाइव जी के आप लगा सकते हैं दोनों के अंदर। नीचे की तरफ से आप देखेंगे charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है इस तरीके से। साइड में आप देखेंगे तो दोस्तों वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे बिल्कुल प्लेन डिजाइन, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर तो ए थ्री एक्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज और के ट्वेल्व एक्स के अंदर पाँच सौ रुपये कम रेट में मिल जाती है दोस्तों छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। तो स्टोरेज तो दोनों में बराबर है, लेकिन के ट्वेल्व एक्स के बेस वेरिएंट में आपको छः जी बी रैम दी गई है, तो दो जी बी रैम इसमें आपको और ज़्यादा मिल जाती है। तो रैम और स्टोरेज को लेकर स्टोरेज में दोनों बढ़िया है, लेकिन रैम में आपको के ट्वेल्व एक्स और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। दोनों फोन्स के अंदर आपको इक्यावन सौ एम एच के आसपास बैटरी मिलती है, तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा।
चार्जर भी दोनों के साथ एक जैसे मिलता है पैंतालीस वॉट का। और दोनों ही फोन्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉइड फोर्टीन तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की मिल जाती है। लेटेस्ट वर्जन आपको दिया गया है एंड्रॉइड का तो ये चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों Oppo A3x के अंदर आपको मेन कैमरा दिया गया है एट एम और K12x के अंदर आपको thirty two M P main camera मिलता है। नंबर से फर्क नहीं पड़ता, फिर भी थोड़ा बहुत आपको जो कैमरा ज़्यादा बेटर दिया गया है, वैसे तो मुझे रेट के हिसाब से दोनों के कैमरे नॉर्मल टाइप के लगे। लेकिन फिर भी अगर दोनों का कंपैरिजन किया जाए तो के ट्वेल्व एक्स मुझे कैमरे को लेकर थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया लगा दोस्तों, कैमरे में थोड़ा और ज़्यादा बेटर दिया गया है। बाकी दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर भी आपको दोनों के अंदर सेम ही मिलता है। मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी थ्री हंड्रेड अब ये प्रोसेसर आपको दस हज़ार के फ़ोन्स में भी काफ़ी फ़ोन्स में देखने को मिल जाता है, ग्यारह हज़ार में भी, बारह हज़ार में भी। तो वही प्रोसेसर इन दोनों फ़ोन्स में आपको दिया गया है। बाकी इस चीज़ को लेकर भी दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। तो परफॉर्मेंस अगर आपको मतलब थोड़े बहुत हैवी यूज़र है तो दिक्कत नहीं होगी, लेकिन तेरह हज़ार, साढ़े तेरह हज़ार में जो है ना मतलब और, और मतलब आपको और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं तो उनको ज़रूर देखेगा। चैनल के अंदर काफ़ी सारे फ़ोन्स की वीडियोज़ हैं, उनको चेकआउट ज़रूर करेगा दोस्तों, ज़रूर देखेगा दूसरे स्मार्टफोन्स की वीडियोज़ भी सेम बजट के अंदर। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको ये सारी खूबियाँ कमियां मिलती हैं। तो प्रोसेसर दोनों के अंदर सेम दिया गया है, बैटरी चार्जर दोनों के अंदर आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। डिज़ाइन को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। और जो दोस्तों बाकी Features भी दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड 14 सभी चीज़ें सेम टाइप की मिलती हैं। लेकिन Oppo A3x से K12x जो है ना मतलब कुछ चीज़ों में आपको और ज़्यादा बढ़िया मिलता है। एक तो इसके अंदर आपको दोस्तों मतलब रैम ज़्यादा दी गई है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा बेटर मिल जाती है, और तीसरा इसके अंदर आपको कैमरा थोड़ा ज़्यादा बेटर दिया गया है। और चौथी खूबी ये है दोस्तों के ट्वेल्व एक्स पाँच सौ रुपये सस्ता है। तो इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में देखा जाए तो दोस्तों डिज़ाइन में तो ए थ्री एक्स मुझे पसंद आ रहा है, लेकिन डिज़ाइन से बढ़ के और भी चीज़ें, डिस्प्ले की क्वालिटी, प्राइसिंग और जो दोस्तों इसी के साथ ज़्यादा रैम, तो इस वजह से जो है दोस्तों मुझे के ट्वेल्व एक्स ज़्यादा बढ़िया लगा। फिर भी डिज़ाइन में ए थ्री एक्स अच्छा लग रहा है, लेकिन प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो Features में के ट्वेल्व एक्स कम रेट में ज़्यादा बढ़िया है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। सब्सक्राइब करने के साथ जो है ना बेल आइकन भी जरूर दबा दिएगा, घंटी का निशान, ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे नए नए फोन्स की अनबॉक्सिंग कंपेरिजन की। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।